हमारे साथ मौजूद हैं drvibhashri Didi ji, Shani Sadhika और astrologer के रूप में दीदी की ख्याति है और दीदी से हम अपनी समस्याओं, शंकाओं के समाधान जानने की कोशिश करेंगे। दीदी, ज्योतिष विषय पर आपका रिसर्च बहुत गहरा है, तो सबसे पहले हमें जानना चाहेंगे कि ज्योतिष कितना सच है, कितना झूठ है और ये हमारे ऊपर कितना प्रभाव डालता है।
हाँ, ज्योतिष को लेकर बहुत सारी भ्रांतियाँ हैं। कोई कहता है ये विज्ञान है, कोई कहता है गणित है, कोई कहता है अंधविश्वास है, कोई कहता है कि ज्योतिष से सही मार्गदर्शक कोई दूसरा हो नहीं सकता। तो सच बताऊँ तो ज्योतिष हमारा एक सच्चा मार्गदर्शक है। Astrology is science, is not miracle. Astrology is science, it not miracle. Principle in this science. इसके बहुत नियम है, प्रिंसिपल है। यदि हम उनको ध्यान में रखें तो निश्चित रूप से हम ये मानकर चलते हैं कि इससे बड़ा हमारा मार्गदर्शक दूसरा कोई हो नहीं सकता। तो ये कहा गया है कि हमारी सक्सेस लाइफ के पीछे इसका बड़ा योगदान है। मैं आपको एक छोटा सा उदाहरण देकर बताती हूँ कि जैसे किसी व्यक्ति का जन्म होता है तो जन्म के समय में उसके जो भी ग्रह योग हैं उसके जन्म पत्रिका के ऊपर लिखे जाते हैं, वो उसके जीवन का कैसा निर्माण करते हैं। जैसे हम कहते हैं ना कि ज्योतिधन शास्त्र यानी ज्योतिष शास्त्र, अंधेरे में ज्योति दिखाने वाला एक ऐसा शास्त्र जो आपको ये संकेत करता है कि आप इस तरफ जाएंगे तो रास्ता आपको क्लियर मिलेगा, या आप गलत तरफ जाएंगे तो रास्ता आपका इतना ख़राब होगा कि आप ठोकरें खाएंगे, मंजिल पर नहीं पहुंच पाएंगे। तो जैसे व्यक्ति का जन्म होता है तो जन्म के समय में एक फ़ोटोग्राफी के माध्यम से मैं आपको समझाती हूँ कि जैसे एक फ़ोटोग्राफ़र है और किसी की फ़ोटो ले रहा है, वह जब फ़ोटो लेता है तो फ़ोटो लेने के समय में व्यक्ति जिस मुद्रा में खड़ा होता है उसी मुद्रा में वो फ़ोटो खिंच जाती है, फ़ोटो कैमरे के अंदर में आ जाती है। अब यदि व्यक्ति कैमरामैन से ये कहे कि मेरी फ़ोटो खींचने के समय में मैं मुस्कुराना भूल गया, आप उसमें मुस्कुराहट डाल दीजिए, तो कैमरामैन का जवाब क्या होगा? वो कहता है कि मैं उसे और खूबसूरत बनाने के लिए कुछ और रंग भर सकता हूँ, कुछ भी और ब्राइट कर सकता हूँ, पर मैं जैसी फ़ोटो मैंने खींची है वैसी ही फ़ोटो रख पाऊँगा। यदि आपको उसके अंदर में हंसती हुई फ़ोटो खींचना है, हंसती हुई फ़ोटो चाहिए, तो आपको फिर पुनः वैसी ही मुद्रा में फ़ोटो खिंचानी पड़ेगी जैसी मुद्रा में आप फ़ोटो चाहते हैं। पर जैसी मेरे पास में आपने पहले फ़ोटो खिंचाई है, मैं उसको ज़्यादा चेंज नहीं कर सकता। ठीक इसी प्रकार से जब व्यक्ति का जन्म होता है और जन्म के समय में परमात्मा ने उसको जिस प्रकार से फ़ोटो बनाकर भेजा होता है, उसमें हम रंग भर सकते हैं, उसको खूबसूरत बना सकते हैं, पर उसे हम चेंज नहीं कर सकते, पूरी तरह से उसको हम हमारी मर्ज़ी से तैयार नहीं कर सकते। ज्योतिष रंग भरने का काम करता है, खूबसूरत बनाने का काम करता है, आपके अंदर में वो गुणों का रंग भरता है, आपके अंदर में वो खूबियों का रंग भरता है कि आप सही तरीके से अपनी लाइफ को जी पाएँ। तो इसलिए ज्योतिष पूरी तरह से विज्ञान है और गणित इसलिए है कि बिल्कुल उसमें एक और एक दो ही होंगे, दो और दो चार ही होंगे, इसमें मनगढ़ंत के लिए कुछ भी स्थान होता ही नहीं है। ग्रह नक्षत्रों की जो भाषा है बिल्कुल गणित के आधार पर ही हम गिनती करते हैं और उसके मूल्यांकन का दुनिया को हम फ़ायदा देते हैं।
दोस्तों, दिव्य आभा लिए विभाश्री दीदी को बॉलीवुड में लोग बाग शनि एक्सपर्ट दीदी के नाम से जानते हैं। देश विदेश में दीदी की एक Shani Sadhika के रूप में पहचान है। ऐसी दीदी से हम जानना चाहेंगे कि हमें shanidev को किस रूप में देखना चाहिए, वास्तव में shanidev की हकीकत क्या है, हम आज दीदी से जानने का प्रयास करेंगे। दीदी,
shanidev जी से संबंधित बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो लोगों को जानकारी में नहीं है। सबसे पहले तो ये कि हमें हमारे जीवन पर सबसे ज़्यादा प्रभावशाली shanidev जी का ही वर्चस्व क्यों नज़र आता है। सारे ग्रहों में एक गुरुत्वाकर्षण है, पर shanidev जी के अंदर में इतना ज़्यादा मैग्नेटिक पावर है कि हम तुरंत प्रभावित होते हैं। हमारी पृथ्वी के अंदर सिर्फ कितना मैग्नेटिक पावर है कि हम कोई चीज़ फेंकेंगे तो वो चीज़ ऊपर नहीं जाती, पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण उसे अपनी ओर नीचे खींच के लेके आता है। पर आप सोचिए, यदि पृथ्वी से 30 गुना ज़्यादा शनि के अंदर का गुरुत्वाकर्षण है तो वो पृथ्वी से कितना ज़्यादा काम करेगा कि वो आपकी विचारधारा तक को अपनी ओर खींच लेगा। आपने तो यहाँ वस्तु की बात की कि वस्तु को आपने एक फुटबॉल को बॉल को ऊपर खींच फेंका तो पृथ्वी ने अपने गुरुत्वाकर्षण का असर देकर उस फुटबॉल को ऊपर जाने से रोका और नीचे में गुरुत्वाकर्षण से गिरा दिया।
पर देखिए, जब शनि का गुरुत्वाकर्षण आपकी ग्रह परिक्रमा में, आपके गोचर में आया, तो उसने आपकी चल रही विचारधारा को, आपने सिर्फ आपकी सोच को ही आपने पैदा किया है, निगेटिव या पॉजिटिव, उसको ही अपनी ओर खींचा है और उससे आपका पूरा जीवन प्रभावित कर दिया। तो इसलिए जब shanidev जी की दशा, महादशा, अंतर्दशा या साढ़े साती ढैये का समय आता है तो उससे हम इतना जल्दी प्रभावित हो जाते हैं कि हमें पता ही नहीं चलता कि किस समय हम भयभीत हो गए और किस समय हमारा दामन खुशियों से भर गया। इसलिए मैं बार-बार लोगों से कहती हूँ कि आप shanidev जी से डरिए मत, आप उनका स्वागत कीजिए। हम जैसी भावना बनाएंगे वैसी ही मूर्त हमें दिखाई देगी। जाकी रही भावना जैसी प्रभु मूरत देखी तिन तैसी। यदि हमें उनसे डर लगेगा तो 24 घंटा हमारे अंदर में डर की विचारधाराएं रहेंगी और वैसा ही shanidev जी का गुरुत्वाकर्षण हमारे ऊपर में काम करेगा और हम डेयरिंग से काम लेंगे और हम पॉजिटिव सोचेंगे कि हम स्वागत करेंगे कि shanidev का समय आया है, वेलकम, ये हमारा निर्माण करेंगे और हमें इससे अच्छा और दूसरा अवसर मिल नहीं सकता जो हमारा जीवन का उद्धार करे और हमारे सपनों को साकार करे। तो निश्चित वैसा ही होगा जैसा हम सोचेंगे। तो इसलिए आपको मैं सही में ये मार्गदर्शन देना चाहती हूँ कि shanidev जी का जो गुरुत्वाकर्षण है, shanidev जी का जो हमारे ऊपर में परिभ्रमण है, shanidev जी की जो परिक्रमाएं हैं, shanidev जी का जो समय चक्र है, उनका सारा का सारा जितना भी परिभ्रमण सौर मंडल में होता है, सबका प्रभाव हर व्यक्ति के ऊपर में सभी ग्रहों से सबसे ज़्यादा होता है और सबसे ज़्यादा उसका प्रभाव होने से हम शनि के समय में सबसे ज़्यादा अपना निर्माण करते हैं और हमारी बुराइयां, हमारी सोच यदि गलत है तो निश्चित रूप में हम सबसे ज़्यादा विध्वंस की ओर भी जाते हैं। तभी कहा है, बनाता नहीं कोई शनि जैसा तो मिटाता भी नहीं कोई शनि जैसा। वही समय किसी एक को बनाने वाला हो सकता है और वही निगेटिव सोच वाले के लिए मिटाने वाला भी हो जाता है।
धर्मप्रेमी दर्शकों, दीदी ने गुरुत्वाकर्षण की बात की पिछले प्रश्न के उत्तर में। दीदी का तपोबल के कारण गुरुत्वाकर्षण ऐसा है कि लोग दीदी को एकमात्र विश्व की Shani Sadhika के नाम से तो जानते ही हैं, लेकिन दीदी का अध्ययन इतना तेज है कि दीदी ने 26 किताबें इसके आधार पर लिखी हैं, रची हैं। उसमें से एक Shani Puran भी है। तो दीदी, हम ये जानना चाहेंगे, ये Shani Puran वास्तव में क्या है? क्या यह हमारे पुराणों जैसा है या इसमें कुछ विशेष है? इसके बारे में थोड़ा सा हमें बताइए।
हाँ, ये Shani Puran के बारे में तो कई लोगों ने मुझे पहले भी प्रश्न किया था।
जैसे हमारे सत्रह पुराण हैं, आप सब जानते हैं। ये Shani Purana उनमें सत्रहों की गिनती में तो नहीं है, पर आज के परिवेश में ये शायद उतना ही महत्वपूर्ण है जितने महत्वपूर्ण वो पुराण हमारे रहे हैं। हाँ, दोनों में फ़र्क क्या है? वो पौराणिक समय में लिखे गए, फिर उसके बाद में दूसरा युग बदला, युग बदलने पर फिर दूसरे बुद्धिजीवियों ने उसको तोड़ फोड़ के प्रस्तुत किया, फिर कलयुग में अलग से उसका अलग नया संस्करण निकल गया और जैसे जैसे संप्रदाय बदले, लोगों का ज्ञान बदला, लोगों की आधुनिकता बदली और लोगों की विचारधारा बदली, विचारधारा में जागरूकता आई या विचारधाराओं में रूढ़ियाँ चालू हुई, तो वो सारी सब पुराणों के अंदर में दिखाई देने लगी। आज आप कोई भी पुराण उठाकर पढ़ लीजिए, अतिशयोक्तिपूर्ण बातें उसमें ज़्यादा हैं। ये आप अच्छे से समझ लीजिए कि यदि हम पुराणों की बात करें और पुराणों पर चलने की बात करें तो हमारी लाइफ में हम बहुत बड़े अंधविश्वासी बनेंगे, हम ज्ञान से बहुत दूर हट जाएंगे। मैंने उन सारे पुराणों को पढ़ने के बाद में एक बहुत अच्छा निचोड़ निकाला, जहाँ पर हम बहक सकते थे, भटक सकते थे, अंधविश्वास में घिर सकते थे, जहाँ पर हम गलत मान्यताओं में उलझ सकते थे, उनको मैंने दूर करके एक Shani Purana की रचना की जो शुद्ध ज्ञान पर आधारित थी, शुद्ध वेदों के और गीता के ज्ञान को सपोर्ट करती थी और धर्म की स्थापना में एक महत्वपूर्ण योगदान देती थी।